नमस्कार, इंडिया न्यूज देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। टाइटैनिक जहाज के मलबे को देखने के लिए लोगों को ले जाने वाली टाइटन पनडुब्बी रविवार दोपहर से लापता है। तमाम कोशिशें जारी हैं, कई हजार किलोमीटर तक रेस्क्यू ऑपरेशन भी चलाया गया, लेकिन पनडुब्बी का फिलहाल कोई सुराग नहीं मिला है। पनडुब्बी में अब कुछ घंटों के लिए ऑक्सीजन बची थी, जो अब वो भी लगभग खत्म हो चुकी होगी। यूएस कोस्ट गार्ड ने ये बात बताई कि गुरुवार सुबह तक सबमरीन में ऑक्सीजन खत्म होने की आशंका है। कनाडा की तरफ से सर्च ऑपरेशन में शामिल एक एयरक्राफ्ट को सोनार बाय की मदद से कुछ आवाजें सुनाई दी हैं। ये उसी जगह के पास से रिकॉर्ड की गई हैं जहां टाइटैनिक का मलबा मौजूद है। आवाजें करीब 30 मिनट के इंटरवल पर रिकॉर्ड की गई। फिर चार घंटे बाद सोनार ने दोबारा से इन आवाजों को डिटेक्ट किया। दरअसल रविवार को एक टूरिस्ट पनडुब्बी टाइटन अटलांटिक महासागर में लापता हो गया। ये उसी जगह लापता हुआ जहां पर टाइटैनिक लापता पहले हो चुका था। इसमें एक पायलट और चार पैसेंजर सवार थे। एक रिपोर्ट के मुताबिक 18 जून की दोपहर को सबमरीन पानी में उतरने के आठ एक घंटे पैंतालीस मिनट बाद रडार से गायब हो गई थी। इसमें सिर्फ छियानवे घंटे का लाइफ सपोर्ट होता है, जो अब तक शायद खत्म हो गया होगा। इस बात की जानकारी भी नहीं मिली है कि सबमरीन अभी भी पानी में ही है या सतह पर आ चुकी है। टाइटैनिक जहाज का मलबा अटलांटिक ओशन में मौजूद है। ये कनाडा के न्यू फाउंडलैंड के सेंट जोन से 700 किलोमीटर दूर है। मलबा महासागर में अड़तीस सौ मीटर की गहराई में है। पनडुब्बी का ये सफर भी कनाडा के न्यू फाउंडलैंड से ही शुरू होता है। ये दो घंटे में मलबे के पास पहुंच जाती है। अमेरिका कनाडा की रेस्क्यू टीम समुद्र में छिहत्तर सौ स्क्वायर मील के एरिया में सर्चिंग कर चुकी है। मंगलवार को ये बात भी बताई गई कि केप कॉड के करीब 900 मील पूर्व में पनडुब्बी की तलाश जारी है। इसके अलावा पानी में सोनार बॉय की भी छोड़े गए हैं, जो तेरह हजार फीट की गहराई तक मॉनिटर कर सकते हैं। इसके अलावा कॉमर्शियल जहाजों की भी मदद ली जा रही है। पनडुब्बी ओशन गेट कंपनी की टाइटन सबमर्सिबल है। इसका साइज एक ट्रक के बराबर है। ये 22 फीट लंबी और 9.2 फीट चौड़ी है। पनडुब्बी कार्बन फाइबर से बनी हुई है। टाइटैनिक का मलबा देखने जाने के लिए हर व्यक्ति दो करोड़ रुपए फीस देता है। ये सबमरीन समुद्र में रिसर्च और सर्वे के भी काम आती है। इस सबमरीन को पानी में उतारने और ऑपरेट करने के लिए पोलर प्रिंस वेसल का इस्तेमाल किया जाता है। पनडुब्बी कब मिलती है, इसे लेकर जो भी बड़ी जानकारी सामने आएगी आप तक पहुंचाएंगे। बने रहिए इंडिया न्यूज के साथ। धन्यवाद।